तो नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपका अपना दोस्त के डी ऑडियो की तरफ से। तो दोस्तों ये ऑडियो बोर्ड आप सभी ने देख रखा है, देखो ये बताने की ज़रूरत नहीं कि नया है प्रोडक्ट। तो ये ऑडियो बोर्ड सभी लोगों ने देख रखा है, जितने भी कस्टमर है सभी ने देख रखा है। किसी को सेपरेट सेपरेट इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं कि भाई ये क्या है, कौन सा ऑडियो बोर्ड है, क्या कुछ है इसके अंदर। तो डिटेल में आपको बता देता हूँ वैसे क्या कुछ इसके अंदर है और क्या क्वालिटी इसकी बोर्ड की होती है। तो सबसे पहले देखो बात करते हैं हम ट्रांजिस्टर से। तो ट्रांजिस्टर इसमें जो है वो लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे टू एस सी बावन सौ और उन्नीस तैंतालीस, ठीक है। और सबसे पहले बात करते हैं जो ये नाम लिखा हुआ है डेक्सा रजिस्टर्ड, ठीक है दोस्तों। इसका ब्रांड एक अपने आप में, मतलब कि इसका प्रोडक्ट ही एक अपने आप में ब्रांड है, मतलब कि बहुत ही शानदार क्वालिटी इसके प्रोडक्ट की होती है। ये इस पे लिखा हुआ है बारह सौ वाट, तो ये एक्चुअली इसका आर एम एस नहीं है, पी एम पी यू करके कुछ डाल देते हैं, या मैक्सिमम जो भी एक्स वाई जेड जो भी पावर होती है वो डाल देते हैं, ठीक है। तो इस पे जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो ये बिल्कुल अभी नया बोर्ड है, बॉक्स में से ही निकाला है जस्ट, तो इसकी वीडियो बना रहे हैं तो दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो सबसे पहले हमारी ये ट्रांजिस्टर ओरिजिनल तोशिबा है, जो कि देखो ओरिजिनल भी नहीं कहेंगे तो जेन्युइन कह सकते हैं, क्योंकि मार्केट में ओरिजिनल और जेन्युइन का कुछ आज की डेट में पता नहीं है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे इन्होंने रेजिस्टेंस लगा रखी है, ये है आपकी वन वाट की रेजिस्टेंस है या टू वाट की कह सकते हैं, टू वाट में ये है रेजिस्टेंस। बाकी जितने भी कंपोनेंट सिंगल सिंगल लगे हुए हैं वो फिलिप्स के हैं, ठीक है। ज़्यादा सफाई देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लोगों को आज की डेट में सब पता है कि कौन सा प्रोडक्ट कैसा क्वालिटी का लगा हुआ है। जितने भी हमारे ड्राइवर स्टेज में ट्रांजिस्टर है, सी डी I L है, जो कि बेस्ट क्वालिटी के हैं, बी सी यानी फिलिप्स, ठीक है दोस्तों। बात करते हैं बेस ट्रेवल की आईसी। जो बेस ट्रेवल की आईसी है दोस्तों L M three two four है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देख लीजिए। और यू टी सी कंपनी की आईसी है, कोई लोकल कंपनी की आईसी भी नहीं है, ठीक है। तो और इस बोर्ड में थोड़ा सा दोस्तों लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि कौन सा ट्रांसफार्मर लगाएं, कितने एम्पियर का लगाएं, तो वो चीज़ मैं सारी क्लियर कर देता हूँ आपको कि क्या कुछ इसमें लगाना है। तो सबसे पहले यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको जीरो बारह का ट्रांसफार्मर लगेगा, जो ये वाला सेक्शन है, ठीक है, डायोड का। इसके पीछे ही मैं आपको दिखाऊंगा अभी इसको पलट कर। और ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पे आप तीस जीरो तीस लगा सकते हैं। अब आपको कैलकुलेशन कैसे करनी है वो चीज़ भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है दोस्तों। देखो सबसे पहले आपको ना समझना चाहिए कि आपके इसमें जो क्या कहते हैं हमारा जो सप्लाई सेक्शन है उसमें कितने एम एफ डी के कैपेसिटर लग रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पचास पचहत्तर वोल्ट और तैंतीस सौ यू एफ, ठीक है। ये ओरिजिनल सैमवा के कैपेसिटर है, कोई लोकल कैपेसिटर नहीं है भाई। और ना ये बोर्ड मेरे घर का बना हुआ है जो आप मुझे इसमें कंपेयर मतलब कुछ भी एक्स्ट्रा ऐसा ना बोलें कि भाई आपने खुद करे हो, खुद करा हुआ है या खुद ने आपने इसमें कुछ बनाया है, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। ये बोर्ड कंपनी का ही है, डेक्सा का, उसका ही बना हुआ बोर्ड है। तो उसका पता है वो प्रोडक्ट कैसा बनाता है कैसा नहीं, वो सभी को पता है।
इसमें तैंतीस सौ यू एफ, ठीक है दोस्तों, तैंतीस सौ यू एफ मतलब प्लस वोल्ट पे तैंतीस सौ यू एफ और माइनस वोल्ट पे तैंतीस सौ यू एफ, ग्राउंड आपका नॉर्मल रहता ही है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आप इसमें ट्रांसफार्मर लगा सकते हैं, वो लगा सकते हैं आप छः एम्पियर का बस, क्योंकि अगर तीस जीरो तीस जो आप लगाएंगे, जो जीरो तीस होगा वो आपका तीन एम्पियर हो जाएगा और जीरो तीस आपका तीन एम्पियर हो जाएगा। तो मतलब एक साइड आपका तीन एम्पियर, एक साइड आपका तीन एम्पियर, तो दोनों तरफ आपका छः एम्पियर हो जाएगा और उसी हिसाब से इनको बनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। मतलब एक आपका ट्रांस जो ट्रांजिस्टर है वो आपका डेढ़ एम्पियर लेता है, ये डेढ़ एम्पियर एक चैनल का, एक चैनल का डेढ़ एम्पियर, ये तीन एम्पियर हो गया, एक चैनल का डेढ़ एम्पियर, एक चैनल का डेढ़ एम्पियर, ये तीन एम्पियर हो गया, तो एक साइड तीन एम्पियर, एक साइड तीन एम्पियर, छः एम्पियर के लिए ये बोर्ड बिल्कुल इनफ है, ठीक है। और रही बारह वोल्ट, वो आपको यहाँ से देखे, वो आपका खाली आपका फ़ैन और इस बीटी वो ये क्या कहते हैं बीटी बोर्ड को रन नहीं करेगा। बीटी बोर्ड के लिए डायरेक्ट सप्लाई इसी से जाती है बोर्ड से, जो ये रेजिस्टेंस आप देख रहे हैं वन के की, ठीक है, ये आपकी हाफ वाट की रेजिस्टेंस है, इनसे ही ये पूरा बीटी बोर्ड रन होता है, ठीक है। डुअल सप्लाई में जो हमारा बास ट्रैवल सेक्शन है वो है, सारे हंड्रेड के के पोटेंशियोमीटर लगाएंगे, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप यहाँ पे टेन के का पोटेंशियोमीटर लगाएं, जिससे आपकी वॉल्यूम धीरे धीरे अप होना स्टार्ट होगी, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी आपको मिलेगी। बॉक्स टाइप में पॉलिस्टर कैपेसिटर लगे हुए हैं। अब पीछे से बात कनेक्शन की करते हैं, तो ये देख रहे हैं आप वायर, ये सारी वायर जो हमारी रेड वाली है ये तीस और तीस वोल्ट की है और ये हमारी ज़ीरो की हो जाती है, ठीक है। अब हमारी जो क्या कहते हैं बारह वोल्ट की जो सप्लाई हमें जो देनी है वो आपका एक ये वाला पॉइंट हो जाता है, ठीक है। मतलब मैं आपको वायर बताता हूँ, वायर लेके एक हमारा ये वाला पॉइंट हो जाता है जहाँ से मैं थोड़ा फोकस करता हूँ, ये देखिए एक ये वाला पॉइंट और एक ये वाला पॉइंट, ठीक है। ये दोनों हमारे बारह वोल्ट के हो जाते हैं। यहाँ पे आपका बारह का ट्रांसफर, जीरो बारह का ट्रांसफार्मर लगाना है, या आपको जो सप्लाई में बोर्ड निकलता है, मतलब आपके ट्रांसफार्मर में से जो सप्लाई निकलेगी जीरो बारह की वो लगा देनी है। स्पीकर के वायर यहाँ से मिल जाते हैं, ठीक है। आपको इनपुट वगैरह यहाँ पे दे देनी है, ये आपकी इनपुट की हो जाती है लेफ्ट राइट ग्राउंड की, ठीक है। फाइव वोल्ट के लिए यहाँ से मिल जाता है। इन जो आपका इनपुट होता है, मतलब आप बीटी सप्लाई जो बीटी का इनपुट भी वैसे आप यहाँ पे दे सकते हैं, मतलब डायरेक्ट बोर्ड के लिए मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, नहीं सॉरी आपको यहाँ पे इनपुट नहीं देना है, इनपुट के लिए यहाँ पे दे रखा है, मैं एक्चुअली भूल गया था उधर। तो इनपुट के लिए आपको यहाँ देना है, तो इनपुट आप यहाँ पे दीजिए, अपना जो भी बेस ट्रैवल का इनपुट है वो आपका इन कैपेसिटर से होते हुए पूरा बास ट्रैवल में जाके एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर बोर्ड है और बहुत ही शानदार देखो बोर्ड है, ऐसी कोई बात नहीं है, क्वालिटी बहुत अच्छी है और जिस हिसाब से इसका पैसा होता है उस हिसाब से इसकी क्वालिटी भी बिल्कुल शानदार है। कोई और ये ज़्यादा ना ही कॉस्टली होते हैं, ये या तो आप खुद इनको ले सकते हैं। देखो मैं तो इनको, मैं तो इनमें जो कंप्लीट एम्पलीफायर ही आपको बना के दूंगा और कंप्लीट एम्पलीफायर का भी प्राइस हमारे पास जो रहेगा वो साढ़े चार हज़ार रुपये रहेगा। साढ़े चार हज़ार रुपये में आप इसका एम्पलीफायर ले सकते हैं, ठीक है। प्योर कॉपर में ट्रांसफार्मर होने वाला है जो कि डेक्सा का ही होगा और क्या कहते हैं ये एम्पलीफायर बोर्ड आपको मिल जाएगा और कुरियर चार्जेस वो जो एक्स्ट्रा होंगे वो आपको ही होंगे। तो ये एम्पलीफायर आपको मिल जाएगा। ये सिर्फ उन्हीं के लिए है जो भाई बिगिनर्स है जो नहीं बना पाते हैं, ठीक है। जो बना पाते हैं, जो सियाने लोग हैं, जो तेज़ आदमी है, वो अपने आप बना लेते हैं, उनसे कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों आज की वीडियो में बने रहने के लिए और के डी ऑडियो चैनल के साथ जुड़े रहें। और ये छोटे छोटे प्रोडक्ट एक्चुअली दोस्तों आपके उन्हीं के लिए लोगों के लिए होते हैं जो क्या कहते हैं थोड़ा इंटरेस्ट रखते हैं इन चीज़ों में, ठीक है। उनके लिए नहीं है जो सवाल जवाब ज़्यादा करते हैं, उनके लिए हम प्रोडक्ट नहीं निकालते भाई, उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं है निकालने का, क्योंकि उन पर सवाल जवाब बहुत होते हैं, उनसे दिमाग मारने का इतना टाइम नहीं है। तो के डी चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों, और ऐसे ही चैनल को लाइक सपोर्ट करते रहें और अपना क्या कहते हैं के डी चैनल को लाइक करते रहें और सब्सक्राइब करते रहें।